भाईयों और भेनों, मुझे संतोश है कि 2016 में, बिटी आर में, वो 2016 में, बिटी आर में, शांती और विकास का जो बादा हमने किया था, उसे लेकर हमने बहुत इमानदार प्रयास किया है। कॉंग्रेस की लंबे शांसन ने असम को बम, बंदूक और ब्लॉकेड में जोंक दिया था। एंडिये ने असम को शांती और सम्मान की सौगात दी है। आप याद कीजिए, यह अटल जी की ही एंडिये सरकार थी, जिसने बोडो लेंड टेरिटोरियल काउंसिल का अधिकार आपको दिया। और यह भी देखिए, एंडिये की वरतमान केंदर सरकार है, जिसने स्थाही शांती के लिए एतियासिक बोडो अकाड पर मुहर लगाई है। आज BTR का विस्तार भी हुआ है और विकास की नई शुरुवाद भी हुई है। बोडो लेंड के स्थाही विकास के लिए हमारा मंत्र है Peace, Progress और Protection यानि शांती, समरुद्धी और सुरक्षा। बीते वर्सों में बोडो लेंड, टेरिटोलियर, रीजन के विकास के लिए सैंकडो करोड रुपिय विशेश तोर पर दिये गए हैं। इसके तहट अनेक प्रोजेक्ट पर काम हो रहा है। कोकराजार में मेडिकल कॉलेज के निर्मान का कार्य तेज गति से चल रहा है। पंद्रा सो करोड रुपिय का पैकेज गोशित किया गया है। उसको भी तेजी से लागू करने की कोशिश की जा रही है। बोडो लेंड उनिवर्सिटी, सेंट्रल इंस्टिटूट और टेक्नोलोजी, बिनेश्वर भंबा इंजिनेरिंग कॉलेज, बोडो लेंड भवन, ऐसे अनेक काम अब यहां की पहचान बन रहे है। बोडो समाज की संस्कृती, यहां की पहचान, यहां की भाषा, यहां की परंपराए, इन सब की सुरक्षा, यह भी हमारा पहला संकल्प है और इसको पूरा करना हम अपना दाई तो मानते हैं। तुलंगा पुरी में, बोडो फा उपेंदरनाज ब्रह्मा जी के नाम से, एक कल्चरल कॉंप्लेक्स और सेंटर फॉर एक्सलेंसी, यहां का गवरव और बढ़ाएगा। यही नहीं, बोडो भाषा को संभीधान के एच सिजूल में डालने का काम भी किया जा चुका है। बोडो समाज की पहचान को सुरक्षित रखने के लिए और सम्रुद्ध करने के लिए NDA सरकार प्रतिबद्ध है। प्रतिए है।